नमस्कार मैं हुदिपाली आप देखेरें खबरफास मॉर्निंग कैफे में आपका सवागत है चलिए सबसे पहले नज़र डालते हैं आज के तेहास पर आपको पतादे कि आज के दिन साल 2008 को मुंबई पर ऐसी चरम पंतियों का हमला हुआ जिसने दुनिया को हिला कर रख दिय था समुदरी रासे से आय चरम पंतियों ने मुंबई की ताज होटल और ब्रॉय होटल लियोपोल्ड कैफरीच चत्रपती शिवाजी टोमिनस और नरीमन हाउस को निशाना बनाया था चरम पंतियों ने अपने एक ए-47 राइफिलों से जगा जगा अंदर तुन गोली बारी की हाथ गोले फेके और आग लगाई गई लगतार साट गंटे चले इन हमलों को पूरी दुनिया ने टेलिविशन पर देखा इन हमलों में कम से कम 180 लोग मारे गए थे जिनमें कई विदेशी नागरिक और सुर किया जा चगा था ये सबी हमलवर पाकिस्तानी थे हलांकि पाकिस्तान पहले इससे इंकार करता रहा बाद में उसने इससे स्वीकार कर लिया लेकिन कहा कि इस हमने से सरकार या फिर सरकारी एजेंसियों का कोई लेना देना नहीं है